नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ विजेता घोष। जैसा कि आप सबको पता है कि 3 नवंबर को बिहार विधानसभा के दूसरे चरण में 17 जिलों के चौरानवे सीटों पर मतदान होने हैं। चौरानवे सीटों में एक सीट नाथनगर भी है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ चुनावी चर्चा में नाथनगर के जाप प्रत्याशी जफर मुस्तफ़ा हैं। सर, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
जी शुक्रिया।
सर, पहला सवाल हमारा आपसे है कि आप क्षेत्र में जा रहे हैं तो जन समर्थन कैसा मिल रहा है?
आ, इसके ताल्लुक से ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, बस मैं इतना कहूँगा कि मैं क्षेत्र में जा ही इसलिए रहा हूँ कि जन समर्थन हमें बहुत ज़्यादा मिल रहा है। अगर हमें कहीं मायूसी हाथ लगती तो शायद मेरे कदम रुक जाते, अब तक मेरे पाँव रुक जाते, मैं नहीं जाता। लेकिन चूँकि जन समर्थन आ, मेरे जो ख़यालात थे, मेरी जो सोच थी, आ, उससे बहुत बढ़ कर के हमें जन समर्थन मिल रही है हर जगह, पप्पू यादव के नाम पर, जन अधिकार पार्टी के नाम पर, और उनका जो बग़ैर किसी आ, मतलब ओहदे पर रहते हुए, बग़ैर पोजीशन में रहते हुए जो उन्होंने काम किया लोगों के लिए, वो कहीं ना कहीं लोगों के दिल में घर कर गया है। और लोग जो है उनके नाम पर, और जब हम कहीं पर पहुंच रहे हैं तो लोग ये कह रहे हैं कि जैसा कि मैं आज गया था, जो हमारे विधानसभा के जो आखिरी पंचायत है, मैं वहाँ से घूम करके आया, तो वहाँ जाने के बाद मैं सबसे मिला, हर तरह के लोग मिले वहाँ पर, यादव भी मिले, माइनॉरिटी के लोग भी मिले और एस सी एस टी के लोग भी मिले। तो वहाँ हमसे लोग कहने लगे कि आपसे पहले तकरीबन सब लोग आ चुके हैं, लेकिन हम लोगों को अगर इंतज़ार था तो इस बात का इंतज़ार था कि पप्पू यादव की पार्टी से कौन है, वो हम लोगों के पास आए और हम लोग उनसे मिलें। तो बस आ, मैं यही कह सकता हूँ कि जो है, जो हमारी सोच थी, जितना मुझे लग रहा था पहले नॉमिनेशन से पहले या फिर क्षेत्र में भ्रमण करने से पहले, उससे बहुत ज़्यादा बढ़ कर के हमें जन समर्थन मिल रहा और हम बहुत ही पॉजिटिव हैं।
सर, तो लड़ाई किसके साथ है अभी?
नहीं, लड़ाई वड़ाई तो मैं तो चूँकि मैं अपनी बात एक करूँ, देखिए चूँकि जब भी चुनाव का मौसम आता है, चूँकि उसमें एक क्या एक चीज़ होती है, ख़ास करके माइनॉरिटीज़ के जो लोग होते हैं उनके साथ, और फिर जो है जो दलित समाज के जो हमारे एस सी एस टी के लोग हैं, उनके जहन में एक बात डाली जाती है कि देखें <clears throat> आपकी लड़ाई इनसे है, आपको इनको हराना है, इनको जिताना है। हम लोगों को, हमने महसूस किया जहाँ तक मतलब इलेक्शन को, सियासत को, कि वो एक टास्क हम लोगों को दिया जाता है और उस पर हम लोगों से वर्क कराया जाता है। अच्छा, हम लोगों का जहन ये लगता है कि नहीं ये हमारी सोच है, हम ऐसा सोचते हैं, लेकिन सच्चाई ये नहीं होती, सच्चाई कुछ और होती है कि हमें ये टास्क दिया जाता है इस पर वर्क करने के लिए, काम करने के लिए, कि तुम्हारी लड़ाई उससे है, तुम उसके ख़िलाफ़ लड़ना है, तुम्हें इसके ख़िलाफ़ वोट करना है, तुम्हें इसको हराना है। तो आपके सवाल का बस मैं मुख्तसर में अगर ये जवाब दूं कि मेरी लड़ाई किसी से नहीं, मैं किसी से लड़ने नहीं आया हूँ, मैं खुद जीतने के लिए आया हूँ। मैं मैदान में आया हूँ अपनी फतेह, अपनी जीत के लिए। और जो आवाम है, यहाँ की जो जनता है, जो बरसों से न जाने कितनी उम्मीदें और सपने सजा करके उन्होंने रखा और वो सपने सारे टूट रहे हैं। हर पाँच साल में उनके वो एक नया सपना सजाते हैं, वो नई उम्मीदें उनको होती है कि नहीं शायद अब कुछ होगा हमारे साथ में, लेकिन फिर वही होता है, मतलब जहाँ से चले थे कोलू का बैल घूम फिर करके बस वही एक जगह आके खड़ा हो जाता है। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि मैं लड़ाई वड़ाई के, मेरी किसी से लड़ाई नहीं है, मैं इस मैदान का अकेला शहसवार हूँ, मैं अकेला दौड़ रहा हूँ, मेरी लड़ाई में कोई नहीं है। कोई अगर मुझे अपनी लड़ाई में मानता हो तो अलग बात है, मैं समझता हूँ कि मेरी लड़ाई में कम से कम कोई नहीं है, मैं इस मैदान का अकेला शहसवार हूँ।
तो जैसा कि यहाँ पे भागलपुर विधानसभा से जाप प्रत्याशी रानी चौबे खड़ी हुई थी और उनका नामांकन रद्द हो गया, तो उनसे तो उससे कितना नुकसान हुआ आपकी पार्टी को?
देखिए, पार्टी को क्या नुकसान, चूँकि ऐसी चीज़ें जब इस तरह की जो चीज़ें होती है ये इत्तेफाक नहीं है। आ, मैं ये कह सकता हूँ इनके साथ में बहुत सोच समझ करके पूरी प्लानिंग के तहत ऐसा किया गया। चूँकि उनके साथ में जिन वकील को उन्होंने रखा, एक वकील चले गए, दो चले गए, तीसरे चले गए, फिर आखिर में जिनके साथ जिन्होंने पूरा उनका पेपर कंप्लीट किया, तो जाहिर से इतना वक्त नहीं था उनके पास में कि वो खुद पेपर को अच्छी तरह से पढ़ सकती। जल्दबाजी में फाइल हुआ और ऐसी गलती जानबूझ करके रख दी गई ताकि वो पेपर उनका रिजेक्ट हो, वो मैदान से बाहर आ जाए। और हम ये समझते हैं कि कहीं ना कहीं जो लोग भी, जितने लोग भी मैदान में हैं और जिनको लगता है कि नहीं हम तो जीतेंगे ही जीतेंगे, आ, उनको उनका उनका खौफ, पप्पू यादव का खौफ सता रहा था। और सिर्फ हम रानी चौबे की के साथ तो खैर चूँकि हो गया, और हम ये कह सकते हैं, नाम मैं किसी का नहीं लूँगा, अगर शायद अगर मैं थोड़ा सा सतर्क न रहता और तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा हो सकता था, आ, लेकिन बस नहीं हुआ।
आ, तो क्या लगता है उनकी भी कहीं ना कहीं गलती रही कि वो आखिरी दिन नामांकन के लिए गई?
नहीं, उनकी गलती
अगर वो पहले नामांकन के लिए जाती तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम नहीं होता, और अगर होता भी तो फिर बाद में ये सॉल्व हो सकता था।
हाँ, शायद ऐसा हो सकता था, लेकिन चूँकि उनको वर्गलाया गया, जो सच्चाई है वो ये है कि उनको वर्गलाया कि नहीं कोई बात नहीं, आखिरी दिन में आप जाएंगे तो ऐसी भीड़ होगी, ये होगा वो होगा, इस तरह की बातें, आखिरी दिन में ऐसा रहता है। तो उनको भी लगा कि नहीं चलो ठीक है, और अच्छा चूँकि मैं मुझे खुद भी आखिरी दिन में ही करना था नामांकन, तो उनको भी लगा कि चलो साथ में एक और हैं तो हम लोग साथ में करेंगे, अच्छा रहेगा। तो उनको असल में वर्गलाया गया, उनको धोखे में रखा गया, चूँकि ये पूरी प्लानिंग थी जो बाद में जैसा कि पता चला कि प्लानिंग के तहत उनके साथ ये गेम हुआ है।
समस्याओं की बात करें तो नाथनगर विधानसभा में बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जिनका लोग सामना कर रहे हैं, लेकिन मुख्य समस्याएं किसानों और बुनकरों की हैं।
नहीं, आप सिर्फ यहाँ की जो मुख्य समस्या है नाथनगर की, किसान और बुनकर सिर्फ नहीं है। मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मैंने अभी तक जितना क्षेत्र का जो भ्रमण किया है, मैं जहाँ जहाँ गया हूँ, मैं आपको बताऊँ, हमारे नाथनगर विधानसभा में ऐसी भी जगह हैं जहाँ अब तक मुल्क आज़ाद होने के सत्तर साल के बाद भी वहाँ पर उनको गांव, अपने गांव जाने के लिए सही रास्ते नहीं। अगर अभी मौसम ठीक है तो वो आना जाना हो रहा है, अगर अभी दो दिन बारिश हो जाए तो उनका रास्ता बंद। जो 10 किलोमीटर का रास्ता है वो 35 किलोमीटर का रास्ता लंबा हो जाता है, उनको घूम के जाना पड़ता है। हमारे नाथनगर विधानसभा में समस्या की अगर बात करें तो समस्याएं हैं, एक नहीं है, अनेक समस्या है और बेशुमार है। कितनों को आप गिने, आपको चूंकि आप भागलपुर में हैं और आपको शायद सिर्फ बुनकर नज़र आ रहे हैं और या फिर ये कि यहाँ पर के जो करीब में है सिर्फ वो नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर बहुत से लोग हैं, बहुत तरह की समस्याएं हैं लोगों के पास में। जो मूल सुविधा जिसको कहते हैं, मूल सुविधा में क्या चीज़ कि उनको आने जाने के लिए रास्ता, सड़क तो कम से कम हो, उनके घर में बिजली पानी का इंतज़ाम तो हो। ये तो कहने का मतलब इसके बगैर आदमी जिएगा कैसे। बहुत सी ऐसी जगह हैं जहां पर अब तक ये चीज़ भी नहीं, ये सुविधा भी नहीं लोगों के पास में। और आप अगर बुनकर की बात करते हैं तो मैं आपसे कहूं कि यहाँ पर बुनकर की जो हालत है, चूँकि भागलपुर शहर की को जो एक पहचान है वो सिल्क सिटी से, और ये इनकी वजह से, बुनकरों की वजह से भागलपुर का नाम पड़ गया सिल्क सिटी। तो यहाँ पर जो है इनके साथ में, बुनकरों के साथ में बहुत ज़्यादा अन्याय हुआ है और हमेशा हुआ है। जो भी हुकूमत आई या जो भी हमारे यहाँ के नाथनगर के विधायक बने या फिर हमारे यहाँ के एमपी आए, हर किसी ने इस समस्या की बात की है, इससे अपनी रोटी से कि आगे निकलते रहे, किसी ने पलट करके नहीं देखा। और ये बुनकर का जो मसला है ये बड़ा मसला है। अगर इस मसले पर गवर्नमेंट अगर ध्यान दी होती तो हम समझते हैं कि नाथनगर के बहुत से मसाइल हल हो जाते। बहुत से मसाइल मीन्स जो रोज़गार का जो मसला है कि हमारे यहाँ से बहुत से मज़दूर जो प्लान करके बाहर जाते हैं, उनमें काफ़ी हद तक कमी आती है। क्योंकि जब ये बुनकर का इनके जो छोटे छोटे कारखाने हैं जहाँ दस लूम है, बीस लूम है, तो मालिक तो एक है, लेकिन उस एक लूम की वजह से दो दो आदमी को कभी रोज़गार मिल जाता है, कभी तीन तीन आदमी को रोज़गार मिल जाता है। क्योंकि किसी का भी लूम है सोलह सत्रह घंटे से कम नहीं चलता उनका, बाज़ बाज़ के यहाँ बीस बीस घंटे तक लूम चलता है उनका, दिन भर रात भर चलता ही रहता है। तो वो जो वहाँ लोग काम कर रहे हैं, जो वर्कर हैं, उनको उनसे रोज़गार मिलता है। तो आप ये कह सकते हैं कि एक लूम से कम से कम तीन फैमिली तो चल रही है, और उनकी जब हालत जर्जर होगी तो सिर्फ एक नहीं तीन की हालत जर्जर होगी। तो ये वो चीज़ें हैं जिस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। और हमारी जो पार्टी है उनका जो सबसे बड़ा मुद्दा है, पप्पू यादव जिस चीज़ को लेकर के सबसे ज़्यादा बातें कर रहे हैं, वो ये है कि रोज़गार सबसे बड़ी जो चीज़ है आज के इस वक्त में वो है रोज़गार और स्वास्थ्य। दो चीज़ें हर आदमी को सही मिलनी चाहिए और जो कि नहीं मिल पा रही है। आप बात करें एजुकेशन की, अगर बात करते हैं किसी, किसी, किसी न किसी हद तक लोगों को वो मिल जा रही है। लोग कैसे भी आधा पेट खा करके कुछ भी करके बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो किसी हद तक उसमें लोग मैनेज कर ले रहे हैं।
अगर पप्पू यादव जी की सरकार आती है तो प्राथमिकताएं क्या होंगी, किन समस्याओं पे ज़्यादा काम होगी?
मैं यही तो कह रहा हूँ, सबसे बड़ा मसला है रोज़गार का। हमारे जो लोग हैं वो बाहर जाते हैं, ठीक है ना, और बाहर शौक़ से नहीं जाते हैं। अभी जो हमारे जो ये हैं, क्या नाम है, सुशील मोदी हैं, कुछ दिन पहले कह रहे थे कि दो वक्त की रोटी के लिए ये लोग बाहर नहीं जाते, शौक़ से जाते हैं। इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है? हमारे बिहार के जो लोग हैं जो बाहर जाते हैं कमाने के लिए, इससे ज़्यादा उनके साथ क्या मजाक हो सकता है कि शौक़ से जाते हैं। आप जाइए सर्वे करिए, शौक़ से कौन जाता है, किसको शौक़ लगा कि हम घर छोड़ करके अपनी फैमिली को, अपनी बीवी बच्चों को हंसता खेलता छोड़ करके हम जाएं और परदेश में सालों साल ऐसे चले जाते हैं जैसे पता नहीं दूसरे मुल्क चले गए। दिल्ली लोग जाते हैं, दिल्ली से आते हैं साल भर पर, जबकि इतनी सुविधा होने के बाद चूंकि उनके पास में ऑप्शन नहीं, नहीं रहेंगे तो करेंगे क्या। तो हमारी अगर सरकार आती है, हमारी पप्पू यादव की सरकार बनती है, तो सबसे बड़ा जो आ, सबसे पहले जिस पर जो कोशिश की जाएगी, जो मेन फोकस जो होगा वो होगा रोज़गार और स्वास्थ्य। क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो लोगों को नहीं मिल रही है और ये मिलनी चाहिए। ये जब अगर सही चीज़ सही तरह से अगर लोगों तक पहुंचेगी, ये मिलेगी, तो बहुत सी समस्या इसके ज़रिए से हल हो जाएगी।
अम, सर क्या लगता है, बहुत से निर्दलीय प्रत्याशी खड़े हुए हैं इस बार, तो कितना खेल बिगड़ सकता है?
देखिए, ये तो चूँकि आप खेल तो है ही है ये, चूँकि इनको जो चुनाव का वक्त आता है तो ये एक खेल ही होता है, महापर्व कह लीजिए इनको, जो भी कहें आप, है ना। तो चूँकि बहुत से तो लोग आते हैं कि चलो ज़रा चल के देखते हैं कि रास्ते की दूरी कितनी है और रास्ते में कठिनाइयाँ कितनी हैं, कुछ तो इसलिए आते हैं और कुछ बस ऐसे ही शौक़ में आ जाते हैं। तो इनका क्या है, खेल तो बनना बिगड़ना तो होता ही रहता है और हो गई। और हम समझते हैं नाथनगर में शायद ज़्यादा होगा इस बार, क्योंकि अट्ठारह प्रत्याशी हैं नाथनगर में, तो कुछ ज़्यादा ही होने का चांस है। लेकिन ये खैर कोई ऐसा मसला नहीं है, क्योंकि ये होता रहता और हमेशा हुआ है।
आ, सर हमारा आखिरी सवाल कि वोटर आपको क्यों वोट करे, आप ये बताइए।
जी, ये सबसे अच्छा सवाल आपका। मैं आपको बताऊं कि वोटर क्यों वोट करे। मैं चूँकि मैं पिछली मरतबा भी जब बात हो रही थी <clears throat> इस पर मैंने बात की थी, लेकिन मैं इस वक्त कुछ और बात भी करना चाहता हूँ कि देखें, जब भी इलेक्शन का वक्त आता है, चुनाव का टाइम आता है, तो जैसा कि मैं अभी पहले कह रहा था कि हमें एक टास्क दिया जाता है कि ये जो है इनको हराना है, इनको जिताना है, ठीक है ना, ये टास्क दिया जाता है, जिसका नुकसान हम अब तक उठाते आए हैं कि हम हराने में लग जाते हैं और हम उसकी वजह से हम खुद हारते चले आए हैं। मैं एक मिसाल दूं आपको, आप समझें ज़रा सा, और चूँकि आपके मैं आवाम तक, आपके माध्यम से लोगों तक मैं अपनी बात को पहुंचाना चाहता हूं कि हमें इस वक्त अपनी सोच को बदलने की ज़रूरत है। हम जो वोट करते हैं, वोट करने के जो हमारे तरीके हैं, हम उसको बदलें।
आप देखें इलेक्शन के वक्त में ख़ासकर माइनॉरिटीज़ के जो लोग हैं और कुछ एस सी एस टी के लोग, उनको एक टास्क दिया जाता है, वो क्या कि उनको डराया जाता है, उनके सामने एक भय रखा जाता है कि देखो ये जो है मतलब बहुत भयावह है, इससे डरो, इसको हर हाल में जो है हटाना है, इसे भगाना है। वो कौन होती है हमारे सामने में? BJP होती है, ठीक है ना। अब लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, उसके पीछे लग जाते हैं कि नहीं इसको भगाना है, इसको हटाना है, उसके पीछे लग जाते हैं। लग तो जाते हैं, उसका हमें फायदा कितना, नुकसान कितना हुआ आप देखें। 1980 में जो पार्टी पहली बार चुनाव लड़ती है, 2014 और 2020 में वो पूरी बहुमत के साथ पार्लियामेंट में पहुंच जाती है। हमने जितनी मेहनत की वो उतनी ताकत से, उतने पावर से आए हमारे पास में। तो मैं लोगों को ये कहना चाहता हूं कि आप अपनी सोच को बदलें। ये जो हम लोग जो सोचते हैं ना कि हम सरकार बना रहे हैं, हम सरकार बिगाड़ रहे हैं, ये सोच बिल्कुल गलत है। न तो आप सरकार बना रहे हैं, ना आप सरकार गिरा रहे हैं, क्योंकि ये पहले ही डिसाइड हो चुका होता है कहीं ना कहीं। आपको इसीलिए ये टास्क दिया जाता है कि आपको इस बार ऐसा करना है, ये टास्क दिया जाता है, ये होता नहीं, इत्तेफाक नहीं होता, ये करवाया जाता है। आप न तो सरकार बना रहे होते हैं, न बिगाड़ रहे होते हैं। इस वक्त इतना इतना दिन होने के बाद हमें, हमको, हम लोगों को अब ये सोचना चाहिए कि हमारा जो प्रत्याशी है हम उनको देखें। हम ताकत के साथ, जो ताकत होती है हम उनके साथ मिल गए, कोई इनके साथ मिल गया, कोई उनके साथ। दो, दो लोग होते हैं, यानी कि आवाम को, जनता को दो बाट, मतलब दो हिस्से में बांट दिया जाता है। एक का काम रहता है इनको हराना, एक का काम रहता है इनको जिताना। तो नतीजा क्या निकलता है, या तो ये जीतेंगे या ये जीतेंगे, दोनों में से कोई जीतेगा। जीते कोई भी, इनकी जीत हो या इनकी जीत हो, जनता की हर हाल में हार होती है, जनता हार जाती है।
सर एक और सवाल कि अगर आपकी पार्टी जीतती है, आप यहाँ के जनप्रतिनिधि बनते हैं, तो नाथनगर के लिए क्या करेंगे आप?
मैंने जैसा कि कहा कि नाथनगर के लिए मेरा जो सबसे पहला जो मसला है वो हम जिस पर सबसे पहले काम करेंगे, मेरी कोशिश होगी कि यहाँ जो रोज़गार के जो मौक़े हैं मैं उसको कैसे पैदा कर सकूँ। सब जैसा कि अभी आपने जिक्र किया बुनकरों के लिए, तो मेरी कोशिश होगी कि मैं उनको मेरे ज़रिए से क्या-क्या सुविधाएं मिल सकती है जिसकी वजह से रोज़गार बढ़े, उनको जो परेशानियां हैं उन परेशानियों को मैं कैसे दूर कर सकता हूं, उनको कितनी सहूलत मैं मुहैया करा सकता हूं, मैं उनको कितना सहूलत दिला सकता हूं। मेरी जितनी जो उनको ज़रूरत होगी, मेरी कोशिश होगी कि मैं हर वो चीज़ उनको मुहैया कराऊं जिनकी उनको ज़रूरत है, ताकि उसके ज़रिए से रोज़गार पैदा हो, लोगों का जो बाहर जाना है वो बंद हो। सरकार किसकी बनती है? जिसकी बनती है बने। मैं अगर यहाँ से जीतता हूँ तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं जीतने के बाद नाथनगर विधानसभा में जो मैं तीनों समस्याएं गिना रहा हूँ, ये मैं मैं इन समस्याओं को हल कराने के लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े मैं करूँगा।
सरकार का मसला सरकार जाने, हमारे विधानसभा का मसला है वो हम हल करेंगे। जब अगर जनता हमको चुनती है तो हम हल करेंगे। सरकार किसको चलाना है, किसको बनाना है, किसको बिगाड़ना है, वो सरकार जाने, लेकिन हमारे, हमें जो जनता जो चुन करके भेजेगी वो अपने समस्या के लिए, अपने मुद्दों के लिए, और हम उन मुद्दों पर काम करेंगे और पूरी ईमानदारी के साथ हम काम करेंगे।
तो ये थे हमारे साथ जाप प्रत्याशी जफर मुस्तफ़ा। अगर ये video आप हमारे फेसबुक पर देख रहे हैं तो उसे फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब करें।